Hello and welcome back to the channel friends. इस video में आज मैं आपको दूंगा कुछ इम्पोर्टेंट The Hindu के outlines जो कि अभी काफ़ी न्यूज़ में है और इस पे आर्टिकल्स काफ़ी सारे आए हुए हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं The Hindu के, आज हम लोग उस Advanced outlines में इसी को देखेंगे। स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने पहले वर्ड से। हमारा पहला वर्ड है ऑथराइजेशन। ऑथराइजेशन के लिए हमने क्या किया, ओ का वॉवेल लगा दिया फर्स्ट प्लेस वाला, टी एच के साथ, आर के साथ आई की डिप्थोंग और सेशन का हुक लगाया हमने ऑथराइजेशन का। यहाँ पे हमने आई का डिप्थोंग लगाया, आप चाहे तो दे सकते हो और अगर आप एबव द लाइन बनाते हो तो उसका ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगला आउटलाइन देखते हैं हम हमारा हमारा अगला आउटलाइन है यूरोपियन यूनियन। अब यूरोपियन यूनियन के लिए देखो हमने एक वाई लिया, यूरोप के लिए वाई, और फिर लंबा कर दिया इसको क्योंकि हमने इसमें एक आर भी लिया है। यूरोप में वाई और आर दोनों आता है ना, तो देखो ये तो वाई का साउंड आएगा यहाँ पे, यूरोपियन यूनियन में वाई का, यहाँ पे आर का साउंड है, तो वाई और आर दोनों ले लिया। यूरो, पी के साथ एन की फाइनल हुक ले ली यूरोपियन, और इसमें नन लगा दिया, ठीक है, यूरोपियन नन, यूरोपियन नन। यहाँ यू का डिप्थोंग भी दे दिया, चाहे तो दे दो नहीं तो छोड़ भी सकते हो। तो ये हो गया यूरोपियन, और ये नन हम लोग ऑन द लाइन लिखते हैं तो क्या पढ़ते हैं इसको, या तो ओपिनियन पढ़ते हैं या तो यूनियन पढ़ते हैं। तो ये हो गया हमारा यूरोपियन यूनियन। अगला है हमारा जो वैक्सीन है पी फाइजर। तो आप एक तो पी के लिए ये भी लिख सकते हो पी, और फाइजर के लिए एफ आई और जेड आर, ये तो ऐसे लिख दो, या तो पी के लिए स्ट्रोक दे दो पी और फाइजर के लिए एफ आई और जेड आर, दोनों तरीके से लिख सकते हो। उसके बाद वैक्सीन का नाम है मॉडर्ना। एम को हाफ किया, डी की साउंड आ गई, आर और एन के साथ में एक ही वॉवेल मॉडर्ना। यहाँ पे एम और डी दोनों की साउंड आ गई मॉडर्ना में। फिर हमारा एस्ट्राजेनेका, ये भी वैक्सीन है, S T R Z N और के के साथ एक ही वॉवेल एस्ट्राजेनेका। इसको इससे छोटा मत बनाना, नहीं तो पढ़ने में थोड़ा प्रॉब्लम आ जाएगा। आगे चलते हैं कोविशील्ड। कोविशील्ड के लिए क्या करें, के लेंगे, ओ की वॉवेल लेंगे, वी और एस एच एल को हाफ कर देंगे, कोवी और यहाँ पे एस एच एल हमारा हाफ है तो ये कोविशील्ड हो गया। अगला है हमारा कोवैक्सीन, ये हो गया के वी के एस एन कोवैक्सीन। अगली हमारी, अगला वर्ड है हमारा Indian concern, N D N, ये तो हम लोग इंडियन लिखते हैं, या फिर एन डी और एन की फाइनल हुक, इस तरीके से इंडियन लिखते हैं। ये दो तरीके से हम लोग इंडियन लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला फॉर्म, पहला फॉर्म हमारे लिए ज़्यादा इजी रहेगा क्योंकि इसमें हमें कंसर्न को ऐड करना है। आप ऐसे भी इंडियन कंसर्न लिख सकते थे एन डी एन और एस आर एन इसी में ऐड करके, लेकिन ये उतना क्लियर नहीं रहेगा। लेकिन ये वाला जो है एन डी एन और एस आर एन, ये ज़्यादा क्लियर रहेगा, इसलिए हम लोग ये वाला यूज़ करेंगे इंडियन कंसर्न के लिए। चलते हैं आगे।
अगली आउटलाइन हमारी वैक्सीन पासपोर्ट। अभी बहुत सारे कंट्रीज़ ने ये मैंडेटरी कर दिया है कि आपको <clears throat> वैक्सीन पासपोर्ट लेके साथ में आना पड़ेगा अगर आप लोग ट्रैवल कर रहे हो अब्रॉड। तो उसको देखो हम लोग कैसे बनाते हैं, वी ए के एस एन, ठीक है, एस की सर्कल लगा दी, फिर एन का हमने स्ट्रोक लिख दिया, वैक्सीन हो गया, पी एस और यहाँ पे पी आर को हाफ कर दिया, पासपोर्ट। वैसे तो पासपोर्ट हम लोग ऐसे लिखते हैं P S P R T, लेकिन यहाँ पे क्योंकि हमें छोटा बनाना है आउटलाइन तो यहाँ पी आर टी हमने एस में ही लगा दिया, तो ये हो गया वैक्सीन पासपोर्ट। अगला हमारा इंटरनेट कनेक्शन, ये हो गया इंटरनेट। अब कनेक्शन के लिए क्या करते हैं हम लोग, डिसजॉइन करते हैं, तो के और शन लिख दिया, यहाँ कॉन के बीच में साउंड आ गई तो कनेक्शन हो गया, इंटरनेट कनेक्शन। अगली आउटलाइन हमारी पेंडेमिक ईयर्स। अब देखो अभी एक जजमेंट पास हुआ था, उसी पे ये वर्ड मुझे मिला pandemic years, P A N D M K, ये तो आप पेंडेमिक मालूम है आपको, पेंडेमिक होता है। इसी में वाई वाई और एस, सॉरी आर और एस लगा दो डाउनवर्ड वाला, तो ये ईयर्स हो जाएगा। वैसे भी हम लोग through the line R S लिखते हैं तो ईयर्स रिप्रेजेंट होता है, उसी तरीके से यहाँ भी कर देंगे। अगली आउटलाइन है corona virus, K R N V I R S, ठीक है, शायद यहाँ ओ भी लगा दो, लेकिन बहुत सिंपल सा वर्ड है तो सबको मालूम है, ठीक है। चलते हैं आगे, smartphones, S M sorry S M R T F N S, यानी एस एम के साथ आर को हाफ कर दिया, टी की साउंड आ गई, एफ के साथ एन का फाइनल हुक और फाइनली एस का सर्कल, तो स्मार्टफोन्स हो गया ये। चलते हैं आगे, हमारा अगला वर्ड है एक्नॉलेज्ड। एक्नॉलेज्ड के लिए क्या करेंगे, के एन एल जे को हाफ कर देंगे, जे डी। अब देखो आप एन एल जे लिखते हो तो ये एक्नॉलेज होता है, ये एक्नॉलेज होता है, ये एक्नॉलेज होता है, तो जे को हाफ कर दिया तो यहाँ पे और के लगा दिया तो ये एक्नॉलेज्ड हो गया, ठीक है। इसको आप लोग नॉलेज भी पढ़ते हो और एक्नॉलेज भी पढ़ते हो, और जिनकी स्पीड कम है वो एक्नॉलेज ऐसे लिखते हैं और एक्नॉलेज्ड ऐसे लिखेंगे, लेकिन जिनकी स्पीड ज़्यादा है वो एक्नॉलेज्ड ऐसे लिखेंगे और नॉलेज ऐसे लिखेंगे। चलते हैं आगे, अगली वर्ड है हमारी हाइब्रिड एजुकेशन। एच के साथ आई का हमने लगा दिया डिप्थोंग, बी आर को हाफ कर दिया हाइब्रिड, और के के साथ लगा दिया शन का हुक, तो हाइब्रिड एजुकेशन हो गया। अगला हमारा नेशनल ब्रॉडबैंड, ये सबको पता है नेशन होता है, एल लगाया नेशनल होता है, बी आर डी और B N D national broadband. अगला वर्ड है हमारा हाई स्टैंडर्ड, ये हो गया H I S T N और आर को हाफ कर दिया, हाई स्टैंडर्ड। आई की चाहे तो डिप्थोंग लगा लो, हाई स्टैंडर्ड। अगला वर्ड है हार्डवेयर, एच आर को हाफ किया हार्ड और ये लगा दिया वेयर, तो ये हो गया हार्डवेयर।
अगले आउटलाइन पे चलते हैं। अगला हमारा एंटी ट्रैफिकिंग बिल, अभी रिसेंटली में पास हुआ है। ये A N T I N T T R F K traffic ing और बी से क्रॉस कर दिया तो क्या हो गया, बिल, एंटी ट्रैफिकिंग बिल। इसको आपको और छोटा बनाना है, ये तो मैंने बड़ा लिखा है, यहाँ पे आपको इस तरीके से इतने बड़े में ही बनाना है, छोटा। चलते हैं आगे। अगला है हमारा इम्प्रिजनमेंट, इम्प्रिजन और एन को हाफ कर दिया तो इम्प्रिजनमेंट हो गया। यहाँ पे आप एम एन टी मत लिखना क्योंकि उसके लिए पेंसिल या पेन को उल्टा घुमाना पड़ेगा, अब opposite to the direction of flow जाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ एन के साथ एन टी जो है फ्लो में जा रहा है, इसलिए यहाँ पे एन टी लगा देंगे इम्प्रिजनमेंट में, ना कि एम एन टी। ठीक है, चलते हैं अगले आउटलाइन पे। अगला आउटलाइन हमारा रिहेबिलिटेशन, ये तो Kailash Chandra का वर्ड है, हर डिक्टेशन में लगभग रिपीट होते रहता है। देखो री एच और टेशन, अगर आप Kailash Chandra की बात करो तो केसी में ऐसे दिया हुआ है, री एच और टी के साथ शन की हुक, रिहेबिटेशन। तो रिहेबिलिटेशन को रिहेटेशन लिखा हुआ है, तो ये केसी का वर्ड है तो इसी को फॉलो करो, बेस्ट रहेगा। इम्प्यूनिटी, एम पी एन और टी, यहाँ पे यू की डिप्थोंग लगा देंगे और दोनों तरफ आई का डॉट दे देंगे वॉवेल का, इम्प्यूनिटी हो जाएगा, क्योंकि एन के साथ यहाँ भी आई है और यहाँ भी आई का साउंड है, वाई है लेकिन साउंड आई का है, तो इम्प्यूनिटी दो जगह आई का साउंड है, तो लास्ट में दो जगह आप वॉवेल दे सकते हो, इम्प्यूनिटी। अगला है इनजस्टिस, इन जे एस और टी एस, इनजस्टिस हो गया। फिर है कॉम्पनसेशन, कॉम का डॉट पी एन और सेशन का हुक, कॉम्पनसेशन। अगला है हमारा litigation policy, through the line जाएगा एल आई टी जी और शन, तो ये लिटिगेशन होता है, पी से क्रॉस कर दिया तो ये पॉलिसी होता है। अब देखो ये पी से क्रॉस करने पे पॉलिसी भी होता है और बी से क्रॉस करने पे बिल भी होता है, तो इस पे ध्यान देना है, इसको आप लिटिगेशन बिल मत समझ लेना, लिटिगेशन पॉलिसी है ये। और अगर आपको कंफ्यूजन रहता है तो आप लिटिगेशन लिखने के बाद पी एल से क्रॉस कर दो पॉलिसी के लिए, ठीक है, क्योंकि और बिल के लिए बी से क्रॉस कर दो तो थोड़ा डिफरेंस हो जाएगा दोनों में। चलते हैं आगे। अगला अगला वर्ड है हमारा अकाउंटेबल, ये हो गया ए के एन अकाउंट, के को हाफ कर दिया अकाउंट, और ये बी एल अकाउंटेबल हो गया। अकाउंटेबिलिटी रहता तो अकाउंट लिख के बिलिटी से डिसजॉइन कर देते तो अकाउंटेबिलिटी हो जाता। कॉन्साइंस के लिए क्या करें, कॉन का dot S I N S conscience हो गया। अगर ये डॉट हटा हटा दे तो ये साइंस हो जाएगा, कॉन्साइंस। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला वर्ड है हमारा जजमेंट। जे जे को लंबा करेंगे तो जे और जे का साउंड आएगा और एम एन को हाफ कर देंगे तो ये जजमेंट हो जाएगा। फिर है कोर्ट केसेस, के आर को हाफ किया, के आर को हाफ किया कोर्ट के लिए और के को लंबा करके एस एस का लूप लगा दिया तो ये कोर्ट केसेस हो गया। फिर है लैप्सेस, एल के साथ एक ही वॉवेल और पी के साथ एस को हम लोग क्या कर देंगे, डबल लगा देंगे तो डबल एस की साउंड आएगी, यहाँ पे लैप्सेस हो जाएगा।
फिर क्वालिटेटिव, क्वा लिख लेंगे, एल लिख लेंगे, टी को हाफ करके वी का फाइनल हुक लगा देंगे क्वालिटेटिव, क्योंकि यहाँ दो बार टी आ जाएगा टी को हाफ करने पे। उसी तरह क्वांटिटेटिव, ये हो गया क्वा, एन को हाफ किया तो क्वांट हो गया और टी टी वी क्वांटिटेटिव हो गया। चलते हैं आगे, अगला हमारा गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, जी से हो गया गवर्नमेंट, डी से क्रॉस करा दिया और एस लगा दिया तो डिपार्टमेंट्स हो गया, तो ये गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हो गया। चलते हैं आगे, अगला है हमारा कॉम्प्लायंस, कॉम का डॉट दे देंगे हम लोग इसमें, कॉम का डॉट लगा देंगे और पी एल एन एस, तो ये हो गया कॉम्प्लायंस। चाहे तो आई का डिप्थोंग दे सकते हो कॉम्प्लायंस में, वैसे तो यहाँ पे ट्राइफोन लगेगा क्योंकि ए का भी साउंड है कॉम्प्लायंस में, तो यहाँ पे भी आप लगा दो, तो ये कॉम्प्लायंस में आप यहाँ पे ट्राइफोन लग जाएगा कॉम्प्लायंस। चाहे तो आई का साउंड देकर भी काम चला सकते हो क्योंकि कॉम्प्लायंस कुछ और होता नहीं, कॉम्प्लायंस ही होता है। तो यहाँ पे हमारी आउटलाइंस ख़त्म हो गई। मिलते हैं आपसे अगले पार्ट में, इसके 2000 इंपॉर्टेंट आउटलाइंस के अगले पार्ट में। और अगर आपने, आपको अगर अभी स्पीड इंक्रीज़ करने में प्रॉब्लम आ रही है या आप सीबीटी की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए मैंने एक अलग से सीरीज़ बनाई हुई है, SSC stenographer grade C and D के नाम से सीरीज़ होगी। playlist में जाके आप लोग वो सीरीज़ चेक कर सकते हो और काफ़ी फ़ायदा मिलेगा आपको उससे। आपकी स्पीड इंक्रीज़ करनी हो, एरर कैसे निकालते हैं वो जानना हो, या फिर सीबीटी की तैयारी कैसे करनी है, मैंने उन सब पे एक एक डिटेल्ड वीडियो बनाई हुई है, तो उसको ज़रूर चेक करिएगा। मिलते हैं इस सीरीज़ के पार्ट एटीन्थ में। Thank you.